मैं खहता हूं कि वीरासत से तै नहीं होते सियासत के पैसले यह तो उडान तै करती है कि आसमान किसका है आने वाले छे मैने बाद में आप देखना राजस्तान के अंदर नया इतियास रचा जाएगा कि सत्ता कॉंग्रेश पार्टी से और भारत्य जनता पार्टी से नहीं बन चात्रों के मसिया है यह उन्ट पिछ्डी आवासों के मसिया है जिनको सुनने का ससार्कार काम नहीं कर रही है अँगे मैं मैं खहता हूं कि वीरासात से तै नहीं होते सियासात के पैसले, यह तो उडान तै करती है, कि आसमान किसका है, और यह उडान आदने सचीन पाइलेट साब उड़ने वाले हैं, देखने वाले विपक्ष curry भी देखेंगे और आदने सीम साब जो गैलोज साब को सत्ता का गुरूर चड़ा हुआ न वो भिस जन्ता का प्यार प्रेम देखने वाला है, यह मेhaitा वादा है आने वाले छे मैने बाद में आप देखना राजस्तान के अंदर नया इतियास रचा जाएगा कि सत्ता कॉंग्रेश पारिटी से और भारत्य जनता पारिटी से नहीं बनती इन युवाओं की दिल की दड़कन से माता और बैनों की आवाज आज आपने सुनी लगों बुल्डोजर पर चड़े हुए दिखाई दे रहे थे आपको कितनी कम बीड आपको ऐसे लग रहा था जगा कम कितनी थी लेकिन बीड लाखों की तादाद में थी तो ये प्यार नजारा आकता है सर ये प्यार पी रही लोगों को पुलीस कितनी रोके, सासन पर सासन कितना ही रोके, लेकिन दिल की दर्खन को आप रोक की दिखाईएगा, आपको पता चल जाएगा कि आप एक सेकंड भी जिंदा नहीं रह सकते, वो दिल की दर्खन आदानी सचीन पाइलेट साब है, मेरा वादा है, सबी लोगों से, और आन हमें जिंदा नहीं, हम उस समय पैता नहीं होते हैं, लेकिन आज हमें पता चला, कि लोग अगर सचे होते हैं, तो उनके भुत्तर भी मस्बूति से, राजस्तान के आवाज बनकर आज पिजले पांथ दिन से, और पिए सिस ब्रस्त कारेले से चलके, राजस्तान के इस पाव तो साब को चेताओं नहीं दे दिया, कि करना है तो मई के मैने में करके दिखाईएगा, जनौरी से तो हम आंदोलन रचेंगे, क्या ना हूँ आपका, मुसकान गुर्जर, मुसकान जी, आप कहां से आई हैं, धौल पूर से, आप सचिन पाइलेट का समर्थन करने इतनी भी जी स्थान के अंदर, जो गरीब, किसान, मजदूर है, उसके साथ अन्याय نہیں हो, अत्याचार नहीं हो, अगर अन्याय हुआ है, अगर अन्याय हुआ है तो को जो आन्याय हो रहा है उसको मिटाने का कारे करूं तो ये गद्दार नहीं है, ये गरीब के मसिया है, किसान के मसिया है, मजदूर के वसिया है, छात्रों के मसिया है, ये उन पिछड़ी अवाजों के मसिया है, जिनको सुनने का सरकार काम नहीं कर रही है, उनके मसिया है, तो आप लोगों ने देखा होगा, शुरू से लेके आ लोगों से कोई वास्तिक्ता को उनका जुडाम नहीं हो सकता आप युवाओन के बार बार पेपर लीख हो जा रहे हैं राजस्थां तान में क्यों आपको मतलब क्या समस् عن मकी सरकार को रोगना या सरकार इसा कर ukё देखो सरकार अगर ये चाहती हो आप खुष समझilight है यहाँ पर जित्ते लोगा sits देख रहे हैं वह शो CC अमज़ार आजका काम नहीं कर रही है लेकिन अगार्ट जी ने उनकी आवाज को सुना शब्स पाइलेट जीने संघर्स किया कि किसां बेटा है वह समझेगा किसां की बात मजदूर की बात कि किस के मीधनिवाइब अपने बच्चों ग्राणों पड़ाते हैं यॺुक्त करके लिए के वहां ठाकर चया जा चाना लागा है इस प États श्रेइम्रार धिने में दीन ऊकूल नजगे देने दीन अगर विसक्राह दो से ठाव कि भूए पहले से पहले से ही जो पेपर खरीद लिये थे पहले से तो इस प्रकार की घटना नहीं होनी चाहिए और वाकिए राजस्थान की इस पवित्र धराप है यह बहुत शर्मनाग घटना है ऐसा नहीं होना चाहिए हम सबको उम्मीद है कि अभी जैसे पाइलेट साहब ने कहा था कि गहलो का मुद्धा हो चाहे बजरी का मुद्धा हो चाहे पेपर लीक का मुद्धा हो सारी बाते नहीं सुनी जा रही है अंतता है यह सारी बाते नहीं सुन रही है क्योंकि सरकार पूरी तरह से ब्रस्टा चार में लिप्त हो गई है जो विक्ति ब्रस्टा चार में लिप्त हो जा दूप में पसीनेवरी दूप में यात्र करनी पड़ी लेकिन अब जो जनता का प्यार क्योंकि हमेशे उनके लिए देखता है अब भाशन दिया होगा क्या सुना क्या उनकी मुख्य बाते नहीं जो आप लोगों को लगा कि यहां से ले करके जाएंगे और समाज में उसके बा कॉछ वखनार अन्तर नहीं होनाँ चाहिए क्योंकि सरकार ने कोई जानकारई कितरत मेंड़ा इस जनता परिदो क्या उनतर नहीं है क्या आपकी कत्षनी और क करनी में कोई अंतर नहीं होना चाहिए अगर जनता ने आपको चुना है, तो आप उनके लिए कार करें, उनकी अवास सुनें, उनके अच्छे सच्छे मसिया बने, तभी आप एक अच्छे व्यक्तित हो सकते हैं, पाइलेट साब का पूरा संदेश यही था, कि आप अच्छे व्यक्तित बनके रहिए, क्योंकि यह द क्यों दूर किया? क्योंकि भारतिय जनता पार्टी गरीब किसान मजदूर युवा के लिए कुछ नहीं कर पारी थी, इसलिए हमने कॉंगरेस कुछ ना, लेकिन कॉंगरेस भी हमारे साथ अन्याय कर रही है, क्यों पैदा हो गए हैं, जो समझने का प्रयास नहीं कर रहे हैं लिए बात अपने घर की है तो बात ऐसी होती है कि जब घर में कुछ हो जाता है तो घर के घर में सुलच जाए तो जादा अची बात तो सड़क पे आ गई है तो आपको बोला है ना कि अब सड़क पे आगे पाइलेट साब ने समय दिया है कि महीने के अंदर तक अगर उनकी सुलने तो ठीक है नहीं तो आंदोलनों का फिर वह आंदोलन गांधी परवार तो क्या पूरी दुनिया के अंदर जाना जाएगा आंदोलन के हां किसी मसियान है जिस काम के लिए कॉंग्रेस एभिजल कोई वजूद नहीं है सारा कांग्रेसि को वोटर है वहां पर जिसकों आग्रेस का टिकेट मिल जाएगा वहां की जनता उसको चिता देगी आधारो वोटर है और उनका खुद का कोई जनाधार नहीं है अकर उनमें दम है तो आजा टिकेट पर इलेक्शन लड़क जो पराल गराजस्थान की सिक्षा मंत्री है वो सिक्षा पर एक भी सब्द नहीं कहती लगातार पेपर लीख हो रहे हैं ट्रांसफर के नाम पर पैसे होगाए जा रहे हैं और दूसरा यह है कि वह नों हमें जो हिंडी मीडियम स्कूल है वाँ पर उनके बोड और को हिंडी से इंग्लिस में लिखवा दिया और रहां की वह गोली बहली बाली जंता को बैए कर रही ऑए कि हमने अभी इनकों को इंग्लिस मीडियम कर दिया अभी अभी शाय ή कि हुद्गे Keyण舉े सब में inक्ट इस टीचरों की भरती कब कर दी उन्होंने इसकूलों में पाणी की विवस्ता नहीं है कई कूड़े करकट बड़े हुए हैं जिस तरीके से जिस एरिया का जिस डिपार्टमेंट का कोई मंत्रा ले मिलता है जिस भी विधायक को वह उस डिपार्टमेंट में अपने एरिया को चमका देता है और वहाँ पर सिक्छा के छेतर में बद से बते हालात है वो हो मुसल्मान बहुले इलाका है और मुसल्मान समुधाय से ही आने वाली आपकी विधायक है और म expos fantasy नी किया जब राहुल गांदी जी की पध्यात्रा निकली थी तो उन्हों इसलिए उसी दोरान उनको सिक्षा मंतरा ले दिया जा गया जिससे कि अपने लोगों के लिए अपने समाज के लिए कुछ कर सके और उन्होंने सिक्षा का एक सब्द नहीं सुना मैं हमने आज तक उनके भाषणों में वो फिर्फ इतना करती है कि अगर मैं उनके खिलाफ बोल से वहां के आम जंता खासकर मॉंडन कम्यूनिटी बरी हुई है उनको डरा कर धंका कर क्योंकि वहां पर बहुत ही जो अनपड़ता का रेशियो है बहुत ही ज्यादा हाई है इसलिए लोग पुलिस के नाम से भी डरते हैं और पुलिस इतनी वह है कि अगर किसी के पास दिव और मॉंडन ने लिए खास कर यह कि किसी की एफायार को दस बीस पचास हजार रुपे से कम में फायार नहीं लिखी जाती किसी की यह हाल है हमारे अरिया का पूरे देश में और देखो लोग कहते हैं कि बीजेपी जो मोधी मोडल है कि वो किसी के भी घर एडी और सीवी वो जो उनके खिलाब बोलता है उनके घर पुलिस बेज के उनको उठाले जाइदा खान उनको उठा लेते हैं और उनको कम से कम 151 की धारा तो तुरंत लगती है और अगर उनको कोई कुलू मिलता तो 354 ठोक देते हैं सीधा लूट पार लगा देते हैं कट्टा का हमारे जो पर और कोटा जैसा इसकूल चला रहे उनके उपर एक फरजी मुकदमा लगाया है जिसमें तीन सरकारी नोकरी है एक सीध चार्टेड अकाउंट एंट है उनके ऊपर एक मोबाइल मोबाइल चीनने का और 5000 की लूट का और कट्टा का यह मुकदमा लगाया है उन्होंने गहल हाले हमारे मेवात के वहां पर लोग जो अपने खेतों में पांडी चला रहा है खेतों में वह भी उसमें खिलाब बोलने से डरता है कि उसको पता लगता है कि किसी न मेरे बारे में कुछ कह दिया तो कली मुझे पुलिस पकड़ ले जाएगी और कोई भी फरजी मुकदमा लगा देगी और दूसरा 151 में वह 151 में वह एसी जमानत नहीं होने देते उसमें भी हैसियत लगानी पड़ती दो दो तीन तीन लोगों की वकील भी मोटा पैसा खाते हैं और तब जाके तब जाके उनकी होती है और उनको वार्न कर दिया जाता कि आगे से गर बोलोगे वि तरफ से तो सचीन पाहलेट जी ने उनको टिकेट दिलवाया था क्योंकि वह परिवारवादली वाली राजधनी 1947 से आज तक मेवों पर वही पखंदान राजनीति करता आया है उनको उनको अनपड रखा हुआ है आज तक एक भी स्कूल कॉलिज सिक्षा के नाम पर उन्हों पर अज़ तक कुछ भी नहीं किया वह उत्तर साल से हमार उपर राज कर रहे हैं पर आज तक सतर बींट सतर लोग भी हरिया राजस्थान को मिला कर उन्हों ने कोई हर गाव में हर समाज में वो दो पार्टिय बना देते हैं और फिर दोनों पार्टियों को लूट लूट के खाते हैं और डरा के धमका के काम करते हैं